तो वेलकम ऑल, आपका सबका स्वागत है आज के टॉपिक और आज के वीडियो स्वतंत्रता का अधिकार या right to freedom. इससे पहले मैंने समानता का अधिकार कराया था, अगर वो वीडियो नहीं देखा तो ज़रूर देख लेना। इसको भी आप पूरा याद कर सको, इसकी भी टेक्निक आपको बता दूंगा। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, आज का टॉपिक। मैं हूं विक्रांत, आप देख रहे हैं POLITICAL SCIENCE 90 plus marks. स्वतंत्रता का अधिकार या राइट ऑफ फ्रीडम या right to freedom, ये अधिकार हमें अनुच्छेद या आर्टिकल 19 से 22, 19 टू 22 में दिया गया है। इस 19 में आते हैं सबसे पहले, सबसे पहले हम पढ़ेंगे 19। अब अकेले 19 आर्टिकल या अकेले उन्नीस, 19 अनुच्छेद में 6 प्रकार या 6 टाइप्स की स्वतंत्रता या फ्रीडम हमें दी गई है। 19 में ही 6 प्रकार की है, याद रखना। 19 का अब आता है 19 ए या 19 का, जो पहली स्वतंत्रता है, विचारों की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, right to speech and expression. आप अपने कोई भी विचार बोल सकते हैं, लिख सकते हैं, यहां तक कि सरकार की आलोचना भी कर सकते हैं। आप पर कोई प्रतिबंध या रोक नहीं है। आपके विचार जो भी आपके दिल में आते हैं आप उन्हें बोल सकते हैं, कहीं भी रख सकते हैं, यहां तक कि आप सरकार की आलोचना भी कर सकते हैं। और एक बात याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रेस की स्वतंत्रता, फ्रीडम ऑफ प्रेस। प्रेस मतलब जो अखबार, ये मीडिया चैनल जो ये बोल रहे हैं, इसकी स्वतंत्रता का वर्णन या डिस्क्रिप्शन भी अनुच्छेद 19 या आर्टिकल 19 में ही है। इसी 19 ए के अंदर विचारों की अभिव्यक्ति में ही प्रेस की स्वतंत्रता का ही अंदर है, कहीं से अलग मत समझना कि प्रेस के लिए अलग से कहीं नहीं। अनुच्छेद 19 ए या यूं कह लो कि आर्टिकल 19 ए का में ही प्रेस की स्वतंत्रता का भी वर्णन या डिस्क्रिप्शन देखने को मिलता है। तो आप सरकार की आलोचना कर सकते हैं, कोई भी विचार रख सकते हैं, उन विचारों को बोल सकते हैं। लेकिन इसके कुछ अपवाद, एक्सेप्शन है, या आपको ये एक्सेप्शन अब हमेशा याद रखने हैं। देखो, क्योंकि ये एक्सेप्शन हर अधिकार पे चलते हैं, ऐसा नहीं है कि आपके एक अधिकार पे चल रहे हैं। तो ये 3-4 एक्सेप्शन है, ये अपवाद हैं कि आपको इन स्थितियों में या कंडीशंस में ये अधिकार नहीं मिलेंगे। तो ये अपवाद हर जगह चलेंगे, इसीलिए मैं बार-बार ना इनको बोलूंगा ना बार-बार लिखने की जरूरत पड़नी चाहिए, आपको एक ही बार समझ ले, लेना है। विदेशों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध, अगर हमें किसी बाहर की कंट्री के साथ कोई संबंध या रिलेशन बनाने, मैत्रीपूर्ण यूं कह लो कि जिसे कहते हैं फ्रेंडशिप, ऐसे करना है, तो आपके अधिकारों पे थोड़ा कंट्रोल या नियंत्रण लगाया जा सकता है। राज्य की सुरक्षा, राज्य का मतलब है या देश, देश की सुरक्षा मान के चलो आप कुछ भी बोल रहे हो तो ये थोड़ी बोल सकते हैं कि भारत के खिलाफ कुछ बोल दो, तो नहीं, वो देश के खिलाफ हो जाएगा। तो राज्य की सुरक्षा को देखते हुए इस पे प्रतिबंध या इसके ऊपर बिल्कुल बैन लगाया जा सकता है।
शिष्टाचार अपमान करने पर आपको बोलने का अधिकार है, ये नहीं है जाके किसी को गाली देनी शुरू कर दो तो ये तो गलत हो गया। तो ऐसे अगर शिष्टाचार कहीं अपमान की भाषा या शब्दों का प्रयोग करते हो, वर्ड्स का यूज करते हो, तो बैन या प्रतिबंध लगाया जा सकता है। न्यायालय की अवमानना आप बोल सकते हैं, लेकिन न्यायपालिका या न्यायालय की अवमानना नहीं कर सकते, उनके आदेशों की अवहेलना भी नहीं कर सकते। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके इस अधिकारों पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है या बैन लगाया जा सकता है। याद रखना, ये एक्सेप्शन पूरे स्वतंत्रता के अधिकार में है, इसीलिए मैं इनको बार-बार रिपीट करने की कोशिश नहीं करूंगा, क्योंकि आपको एक ही बार में ये याद रखना है। ये एक्सेप्शन है जो हर जगह लागू या इंप्लीमेंट होता है। अब बढ़ते हैं हम 19 बी की तरफ। तो नेक्स्ट आता है 19 में 19 बी या बा, शांतिपूर्ण सभा और सम्मेलन करने की स्वतंत्रता, freedom of peaceful assembly and conference. आप शांतिपूर्ण तरीके से कोई भी सभा, कुछ लोगों को इकट्ठा करके अपनी सभा बुला सकते हैं, कॉन्फ्रेंस या सम्मेलन कर सकते हैं, और उस सम्मेलन में आप जो बोलना चाहते हैं, सब जो बोलना चाहते हैं, शांतिपूर्ण पीसफुल तरीके से बोल सकते हैं। याद रखना, ये शांतिपूर्ण पीसफुल वही फिर अपवाद या एक्सेप्शन में आ जाता है। आप हिंसा या वायलेंस नहीं कर सकते, आप देश के खिलाफ नहीं कर सकते, आप न्यायालय की अवमानना या अपमान नहीं कर सकते। तो वो जो विदेशी राज्य की सुरक्षा को देखते हुए इस पर भी, जो देश की सुरक्षा को देखते हुए इस पर भी प्रतिबंध लगाया जा सकता है। तो एक्सेप्शंस है जो वो हमेशा बनी रहेंगी, तो एक्सेप्शंस वही रहेंगी, उनमें एक आधी ऊपर नीचे होती रहती है कि ये शांतिपूर्ण है तो आप वायलेंस या हिंसा नहीं कर सकते, बाकी पुरानी एक्सेप्शन या अपवाद बने रहेंगे। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट अधिकार की तरफ। तो नेक्स्ट आता है उन्नीस सी, नाइनटीन सी या उन्नीस सा। इसमें आपको समुदाय या संघ बनाने की स्वतंत्रता दी गई है, कम्युनिटी या आप यूनियन बना सकते हैं। यहाँ मान के चले आपको स्टूडेंट है तो आप स्टूडेंट या छात्रों से संबंधित कोई भी संघ या कम्युनिटी बना सकते हैं तो उनके कल्याण के लिए। आप कोई डॉक्टर हैं तो डॉक्टरों की एक यूनियन बना सकते हैं, मजदूर है तो कोई मजदूरों की बना सकते हैं। मतलब आप जिस भी काम में है या आप किसी क्षेत्र या रीजन में है, अगर आप सोचते हैं कि नहीं आप जिस क्षेत्र में रहते हैं वहां क्षेत्र के लोगों के साथ कुछ अन्याय हो रहा है, कुछ पहाड़ पे रहते हैं, तो आप उस पहाड़ों से संबंधित कोई या माउंटेन से संबंधित अपनी कोई संघ या समुदाय या कम्युनिटी बना सकते हैं। मतलब आपको ये समुदाय या संघ बनाने की पूरी स्वतंत्रता या छूट या यूं कह लो फ्रीडम दी गई है। लेकिन अपवाद एक्सेप्शन वही रहेंगे, राज्य की सुरक्षा, विदेशों से संबंध, न्यायालय, शांतिपूर्ण, देश की सुरक्षा, ये सारे अपवाद एक्सेप्शन हमेशा लागू होंगे। उनको देखते हुए इस पर प्रतिबंध या बैन लगाया जा सकता है। बढ़ते हैं उन्नीस डी की तरफ। अब आते हैं हम उन्नीस डी या उन्नीस द पर। इसमें भारत में कहीं भी भ्रमण या घूमने की स्वतंत्रता का वर्णन या डिस्क्रिप्शन है। राइट टू विजिट और यू कह लो right to roam anywhere in India. आप भारत के किसी भी क्षेत्र में भ्रमण कर सकते हैं, घूम सकते हैं, घूमकर आ सकते हैं। भारत के पूरे भारत के किसी भी क्षेत्र में आपको आने जाने पर कोई मनाही, कोई प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता, या आपको पूरी स्वतंत्रता दी गई है। अब एक बात याद रखना, अपवाद एक्सेप्शन जो पुराने हैं राज्य की सुरक्षा को देखते हुए, आप जैसे कहीं परमाणु रिएक्टर या यूं कह लो न्यूक्लियर प्लांट लगा हुआ है तो वहां थोड़ी जाने देंगे। कोई डैम बन रहा है, बांध बन रहा है, कोई गोपनीय है, कोई हो सकता है मिलिट्री का अड्डा हो तो आप वहां नहीं जा सकते, मिलिट्री बेस पर, सैनिक अड्डे पर। ऐसी चीजें तो रहेंगी, लेकिन इसमें एक और एक्सेप्शन या अपवाद आ जाता है, वो आ जाता है अनुसूचित जनजाति क्षेत्रों में आने जाने पर प्रतिबंध। कई क्षेत्र ऐसे होते हैं जहां पर अनुसूचित जाति के कबीले अपनी परंपरा, अपने ट्रेडिशन के अनुसार या अपने कल्चर संस्कृति के अनुसार रह रहे हैं। वो जंगलों में हो सकता है, पहाड़ों में हो सकता है, वहां पर आपके जाने पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है ताकि उनकी संस्कृति में कोई छेड़छाड़, कोई परेशानी ना हो और कोई दखलंदाजी ना हो, वो अपने तरीके से जी सके। इसका एक एग्जाम्पल भी दे देता हूं। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में एक आइलैंड आता है, एक द्वीप आता है, पांच सौ बहत्तर, फाइव सेवेंटी टू के करीब छोटे बड़े आइलैंड मिलाकर हमारा बनता है अंडमान निकोबार द्वीप समूह या अंडमान निकोबार आइलैंड। अब इसमें एक आइलैंड है जहां के लोग अगर आप जाते हो तो तीर कमान मारते हैं वो दूर से ही, आपके आने जाने पर प्रतिबंध है बिल्कुल। चाहे नेवी, भारत की सेना भी जाती है तो भी वो हेलीकॉप्टर के ऊपर भी तीर कमान चला देते हैं। कोई नाव से जाने की कोशिश करता है, बोट से, तो भी वो तीर कमान चला। वो नहीं चाहते कि उनके आइलैंड या द्वीप पर कोई आए और उनकी संस्कृति या वो जिस तरीके से रहना चाह रहे रहने दे, वो यही चाहते, वो जुड़ना ही नहीं चाहते। तो इंडियन नेवी, भारत की नेवी उनको बाहर से सुरक्षा देती है ताकि उस आइलैंड पे कोई ना जा पाए या कोई जा पाए तो बेचारे को मार ना दे वो, तो बाहर से सुरक्षा मिलती है, लेकिन उनके आने जाने पर प्रतिबंध है। तो आप ऐसे क्षेत्र पर भ्रमण के लिए स्वतंत्र नहीं है। इसके अलावा जो पुराने एक्सेप्शन या पुराने अपवाद है वो भी चलते रहेंगे, वही देश की सुरक्षा, विदेशों से संबंध इत्यादि वगैरह जो पुराने पढ़ाए थे वो अपवाद एक्सेप्शन भी रहेंगे, पर ये वाला एक्सेप्शन एक और जुड़ गया है, तो इसको याद रखना यहां से। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो अब हम आते हैं उन्नीस ई या नाइनटीन चा या उन्नीस चा पर, जो नेक्स्ट स्वतंत्रता है। भारत में कहीं भी बसने की स्वतंत्रता, राइट या freedom to settle anywhere in India. आप चाहें तो अपनी इच्छा के अनुसार भारत में कहीं भी अपनी सहूलियत से अपना घर बना सकते हैं, वहां घर बसाकर, अपना घर बनाकर या मकान बनाकर स्थायी रूप से परमानेंटली निवास या सेटल हो सकते हैं। आपको पूरी स्वतंत्रता या फ्रीडम है। लेकिन इसका अपवाद वही, आप अनुसूचित जाति जनजाति क्षेत्र जो स्पेशली होते हैं ना पहाड़ कबीले, वहां जाकर ये चैलेंज या चुनौती नहीं दे सकते कि मैं यहां बसूंगा या स्वतंत्र, क्योंकि वो उनकी सांस्कृतिक या संस्कृति को बचाए रखने के लिए, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए कई जगह पर प्रतिबंध लगाया गया है। ऐसे ही देश की सुरक्षा वाला एक्सेप्शन जो है, शांति वायलेंस वाला, वो हर जगह एक्सेप्शन वाले पुराने रहेंगे, पर ये वाला भी इसमें जुड़ा रहेगा। तो आप चाहें तो अपनी इच्छा अनुसार कहीं भी स्थायी रूप से, परमानेंट रूप से बस सकते हैं, सेटल हो सकते हैं। ये उन्नीस ई या चा कहता है। अब बढ़ते हैं उन्नीस एफ की तरफ या यूं कह लो उन्नीस छह की तरफ। तो अब हम आते हैं उन्नीस एफ या उन्नीस छह की तरफ, जो छठी स्वतंत्रता है ये क्या कहती है? आप कोई भी व्यवसाय या काम करने के लिए स्वतंत्र है। व्यवसाय या काम करने की स्वतंत्रता, कोई काम धंधा, व्यवसाय, जीविका चलाने के लिए, अपनी लाइफ को, अपने सर्वाइवल को चलाए रखने के लिए आप कोई भी काम धंधा, जिसे कहते हैं आप वर्क या ऑक्यूपेशन या बिजनेस कर सकते हैं। हाँ, इसका भी एक अपवाद है, वो भी याद रखना, एक्सेप्शन है, वो अलग से बता रहा हूं। आप गैर कानूनी काम नहीं कर सकते। काम करने का मतलब ये नहीं है जीविका चलानी है, अभी ठीक है मुझे अपने घर चलाना है, इसके लिए आप क्या करोगे कि ठाया चरस गांजा और कर दी स्मगलिंग शुरू, ठाया सोना चांदी कर दी स्मगलिंग शुरू, या हथियारों का बिजनेस शुरू कर दिया। गैर कानूनी कामों में संलग्न या आप शामिल या इन्वॉल्व नहीं हो सकते। लीगल काम जो आपके दिए गए हैं, आप वही कोई भी काम, नौकरी, जॉब कुछ भी कर सकते हैं, अपना काम धंधा भी कर सकते हैं। इसके लिए आप फ्री है। अपनी जीविका चलाने के लिए, अपनी रोज़ की लाइफ को चलाने के लिए, सर्वाइवल के लिए, जीविका के लिए आप कोई भी काम या नौकरी वर्क कर सकते हैं। अब आपको इसकी इजी टेक्निक बताता हूं कि आप पूरा 19 या 19 के अंदर की जो छह स्वतंत्रता है वो कैसे याद रखेंगे। तो अब हम जान लेते हैं कि आप अनुच्छेद 19 की इन छह स्वतंत्रताओं को या फ्रीडम को कैसे याद रखेंगे। बहुत आसान तरीका है। मान के चलिए आप सरकार से किसी बात पर विरोध कर रहे हैं, आलोचना कर रहे हैं, अगेंस्ट हैं, ठीक है, तो आपको मिलेगी विचारों की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। लेकिन आप अपने विचार बोल तो रहे हैं लेकिन उन्हें कोई सुन नहीं रहा है, तो उन्हें कोई सुन नहीं रहा है, तो आप सभा और सम्मेलन करके अपने विचारों को बताएंगे। लेकिन मान के चलते तब भी सभा सम्मेलन से भी आपकी बात को उतना बल या फोर्स या इतना ध्यान किसी ने नहीं दिया, तो अब आप क्या करेंगे? अब आप एक संघ या समुदाय, एक यूनियन बनाएंगे, एक पूरी एक कम्युनिटी को खड़ा कर देंगे, एक समुदाय, एक यूनियन बनाकर सरकार के वो को वो बात पहुंचाएंगे। लेकिन अगर मान के चलते हैं वो भी बात नहीं पहुंच रही, तो आप भारत में घूमने निकलेंगे, लोगों को अपने विचारों से, व्यूज से जोड़ेंगे और पूरे भारत में घूम घूम कर अपने विचार बताने की कोशिश करेंगे। फिर भी अगर मानते हैं कि आपकी बात को कोई ढंग से ठीक से नहीं जान पा रहा है, लोग आपसे नहीं जुड़ पा रहे हैं, तो आप क्या करते हैं, ऐसे क्षेत्रों में जाकर बसेंगे या वहाँ पे रहना शुरू करेंगे और अपने अपने कुछ दोस्तों को वहाँ पे जाके बसाएंगे और वहाँ के लोगों को अपने विचार बताएंगे या अपने व्यूज़ के बारे में बताएंगे। अब इस सब के लिए पैसा चाहिए होगा, तो आप कोई भी काम या व्यवसाय कर सकते हैं। तो इस प्रकार आप एक छोटी सी कहानी से पूरी उन्नीस की ये छः की स्वतंत्रताएं, छः की छः स्वतंत्रताएं या फ्रीडम याद रख सकते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्वतंत्रता या नेक्स्ट अधिकार की तरफ। तो नेक्स्ट अधिकार आता है अनुच्छेद 20 या article 20 में। इस अधिकार का नाम है अपराधों की दोष सिद्धि के संबंध में बचाव, मतलब अगर कोई आपको अपराधी या आपके ऊपर कोई अपराध क्राइम लगा रहा है, आपके ऊपर कोई ऑफेंस, मतलब आपको किसी अपराध के लिए दोषी ठहराना चाह रहा है, ऑफेंस ठहराना चाह रहा है, तो ऑफेंसेस से आप क्या कैसे कैसे बच सकते हैं। बात समझ में आ गई होगी। आपको अगर कोई अपराधी साबित करना चाहता है, क्रिमिनल साबित करना चाहता है, ऐसे में आप कैसे बच सकते हैं। Protection in respect of conviction for offences, अनुच्छेद 20 में तीन मुख्य बातें हैं। पहला ए, बड़े ध्यान से आराम से सुनना, किसी भी व्यक्ति को तब तक अपराधी या क्रिमिनल नहीं ठहराया जा सकता जब तक कि उसने किसी स्थापित या लागू कानून का उल्लंघन ना किया हो। किसी भी व्यक्ति को उस समय तक अपराधी नहीं ठहराया जा सकता या अपराधी नहीं बोला जा सकता है वो जब तक कि उसने किसी स्थापित या लागू एस्टेब्लिश्ड और इंप्लीमेंटेड लॉ या कानून का उल्लंघन या ब्रेक ना किया हो। अब समझो लागू करने का मतलब क्या है, ये क्या कहना चाह रहा है। ये ये कहना चाह रहा है कि मान के चले आज आपने कोई काम किया है और उसके लिए कल कानून बना, जैसे निर्भय वाले केस में आपने सुना था कि 16 साल का से 18 साल से कुछ कम था वो लड़का, बस कुछ ही दिनों में 18 साल उम्र होने वाली थी, लेकिन उसके बाद कानून बन गया कि 16 साल वाले को भी सजा हो सकती है, लेकिन अब उसको सजा नहीं दे सकते क्योंकि वो उस वक्त कानून स्थापित या लागू नहीं हुआ था। तो अगर आपने आज कोई ऐसा काम कर दिया जो अभी तक गैर कानूनी नहीं है, लेकिन उसके लिए अगर कल कानून बन जाए तो आपको उसके लिए सजा नहीं मिल सकती क्योंकि आपने स्थापित या इंप्लीमेंटेड लॉ का उल्लंघन नहीं किया है। तो जो लॉ बना हुआ है आज की तारीख में, अगर वो तोड़ा है, जो कानून आज बना है, आज ही लागू हुआ हो रखा है, वो तोड़ा है तो आपको अपराधी ठहराया जा सकता है। वरना अगर कोई चीज कल लॉ बन गई, कानून बन गई, तो उसके लिए आपको कि भाई आपने दो साल पहले ये किया था लेकिन नहीं दो साल बाद लॉ बन गया इसलिए दो साल पहले की सजा अब मिलेगी, ऐसा नहीं हो सकता। तो उम्मीद है ये बात समझ में आ गई होगी। अब बढ़ते हैं 20 बी की तरफ। तो अब हम आते हैं 20 बी की तरफ, 20 बी की तरफ। एक अपराध के लिए एक व्यक्ति पर एक ही बार मुकदमा चलाया जा सकता है और एक अपराध अगर किसी व्यक्ति ने कोई क्राइम किया है तो उसको उस अपराध के लिए या क्राइम के लिए एक ही बार दंड या सजा मिल सकती है। ऐसा नहीं हो सकता कि एक व्यक्ति ने एक बार एक गाड़ी चुराई, मान के चले उसने एक साल पहले चुराई, उसको सजा हुई एक साल की, तो एक साल बाद जब उसकी सजा खत्म हो गई तो दोबारा उस पर मुकदमा चला दिया और ये कहकर चलाया कि नहीं अब उस चोरी की सजा जो है वो दो साल हो गई है, ले भाई तेरे ऊपर दोबारा मुकदमा और तेरे ऊपर दोबारा एक साल की और सजा, ऐसा नहीं हो सकता। तो एक व्यक्ति पर एक अपराध के लिए अगर उसने एक क्राइम किया तो एक ही मुकदमा चलाया जाएगा, उसको बार बार मुकदमा नहीं चलाया जा सकता और उसको एक अपराध या क्राइम के लिए एक ही बार सजा या पनिशमेंट दी जाएगी। तो ये कहता है बीस बी। बाद में अगर सजा परिवर्तन हुई है तो उसके ऊपर दोबारा मुकदमा या दोबारा पनिशमेंट या फिर कहते हैं ना री पनिशमेंट, ऐसा कुछ नहीं किया जा सकता। अब बढ़ते हैं बीस सी ट्वेंटी सी की तरफ। तो अब हम आते हैं बीस सी ट्वेंटी सी की तरफ। किसी भी व्यक्ति को, चाहे वो कोई भी हो, अपने विरुद्ध मतलब खुद के अगेंस्ट गवाही या विटनेस देने के लिए विवश या फोर्स नहीं किया जा सकता। जैसे आपने सुना होगा कई बार पुलिस क्या करती है, चौकी में मारती है, थाने में लोगों को मारती है और उसके खिलाफ लिखवा लेती है। अगर ऐसा कोई भी व्यक्ति जिसने पुलिस थाने में मार के डर से कुछ भी लिखा हो और वो कोर्ट में, न्यायालय में जाके साफ कह दे कि भैया ये तो मेरे को मारा गया है और ये स्टेटमेंट पे मैं राजी नहीं हूं, तो वो स्टेटमेंट या उसकी पूरा वो वक्तव्य कोर्ट में एडमिसिबल या कोर्ट में मान्य नहीं है, क्योंकि कोर्ट उसको स्वीकार नहीं करता। हो सकता है मारपीट के बनाई गई हो। तो किसी भी व्यक्ति को अपने विरुद्ध या अपने खिलाफ, अपने अगेंस्ट गवाही या विटनेस देने के लिए फोर्स या फोर्स या यूं कह लो बल या यूं कह लो विवश नहीं किया जा सकता। यह है बीस सी। तो यह है अनुच्छेद या आर्टिकल बीस ट्वेंटी सी जो हमें अपने विरुद्ध गवाही देने से के लिए बचाता है, या क्यों कह सकते हो कि कोई हम पे अन्याय नहीं कर सकता कि भाई तो अपने खिलाफ गवाही दे या बयान या स्टेटमेंट दे। तो अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट अधिकार और नेक्स्ट आर्टिकल या नेक्स्ट स्वतंत्रता की तरफ। तो स्वतंत्रता के अधिकार में नेक्स्ट आर्टिकल आता है या अनुच्छेद आता है 21 या 21। ये क्या कहता है? किसी भी व्यक्ति को, चाहे वो कोई भी सिटीजन हो हमारे देश का, कोई भी व्यक्ति हो, उसको उसके प्राण और दैहिक स्वतंत्रता, प्राण मतलब जीवन, यहां आप प्राण भी लिख सकते हैं या जीवन भी लिख सकते हैं, कुछ भी लिखो एक ही बात है। मतलब लाइफ और उसकी दैहिक स्वतंत्रता, उसकी सोमेटिक फ्रीडम, इन दोनों चीजों से आप विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ को छोड़कर, एक इस प्रोसीजर को छोड़ दो, प्रोसीजर मतलब प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ या विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया को छोड़कर, सिर्फ विधि, विधि मतलब कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया को छोड़कर अन्य किसी प्रकार से, एनी अदर टाइप से वंचित या यूं कह सकते हो डिप्राइड नहीं किया जा सकता। मतलब यह कि एक ही प्रोसीजर है किसी व्यक्ति के प्राण उससे अलग करने का, या उसकी लाइफ या उसकी लाइफ की फ्रीडम, उसके प्राण और उसके प्राण की स्वतंत्रता से अलग करने का एक ही प्रोसीजर है, वो है विधि द्वारा स्थापित या प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ, मतलब कानून के द्वारा स्थापित प्रक्रिया। अब ये कानून के द्वारा स्थापित प्रक्रिया क्या है? जो हमारे संविधान ने, जो आप सुनते रहते हो कई बार फिल्मों में आता है आईपीसी, इंडियन पेनल कोड, जो भारतीय आचार संहिता के कोड बने हुए, जो इनके नियम हैं, जो फैसला न्यायपालिका करेगी कि भैया इसने ऐसा कुछ काम किया है या नहीं। जैसे किसी को फांसी की सजा होती है, तो अगर किसी ने ऐसा कोई काम किया है तो उसको केवल न्यायपालिका, और कौन सा प्रोसीजर, कौन सी प्रक्रिया, विधि द्वारा स्थापित प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ, और कोई तरीके से उससे प्राण नहीं लिया जा सकते और उसकी प्राण की स्वतंत्रता या उसकी फ्रीडम नहीं ली जा सकती। तो ओनली एक ही प्रोसीजर है, वो है प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ या विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। ठीक है, ये बात समझ में आ गई होगी और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इतना इंपॉर्टेंट है कि एक बार 1975 में इमरजेंसी लगी थी, खैर हम वो आगे पढ़ेंगे, तब सारे अधिकार छीन लिए थे या निलंबित कर दिए थे या सस्पेंड कर दिए थे। लेकिन जब इमरजेंसी या आपातकाल हटा तो चौवालीसवें संशोधन से, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट 1978 से ये पूरा कानून बना दिया गया, चाहे आपातकाल लग जाए तब अनुच्छेद 21 आर्टिकल 21 का अधिकार या राइट सस्पेंड या निलंबित नहीं होगा। मतलब ये अधिकार आपसे आपातकाल में भी नहीं छीना जा सकता। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हालांकि इसके बारे में और डिटेल से हम आगे पढ़ेंगे। तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट अधिकार की। तो अब हम आते हैं अनुच्छेद 22 या आर्टिकल 22 पर कि आर्टिकल 22 या अनुच्छेद 22 क्या कहता है। बंदीकरण और नजरबंदी से बचाओ, protection against arrest and detention. अब आपको अनुच्छेद 20 और 22 में हमेशा समस्या आती है कि 20 वाला 22 के साथ मिल जाता है, 22 वाला 20 के साथ मिल जाता है। देखो इसका सबसे बढ़िया तरीका क्या है, 20 क्या था, 20 का सीधा सा क्या मतलब था, अपराधों से दोष सिद्धि से बचाओ। कोई आपको अपराधी साबित करेगा तभी तो कोई आपको गिरफ्तार या बंदी बनाएगा। तो हमेशा पहले क्या करेगा, पहले अपराधी साबित होगा फिर बंदी या गिरफ्तार होगा। तो इसीलिए जब आप 20 याद करोगे तो वही बोलना हमेशा कि अपराधों से बचाओ, और आपको अपराधी साबित कर दिया तभी तो कोई आपको गिरफ्तार करेगा, तो इसीलिए वो 22 में आएगा। तो ये बहुत आसान है, इसलिए इसको याद रखना। अब अगर किसी व्यक्ति को अरेस्ट या गिरफ्तार या बंदी बनाया गया है तो ऐसे में उसके पास क्या अधिकार है ताकि वो बच सके या उसको साथ कोई गलत ना हो। अनुच्छेद 22 में मुख्य तीन बातें हैं जो एक गिरफ्तार या अरेस्टेड व्यक्ति या पर्सन को मिलती हैं। पहली बात ए, जिसे भी बंदी बनाया गया है, जिसे भी अरेस्ट किया गया है, गिरफ्तार किया गया है, उसे शीघ्र से शीघ्र एज अर्ली एज पॉसिबल बंदी बनाए जाने का कारण, रीजन टू अरेस्ट बताना पड़ेगा। आपने सुना होगा फिल्मों में बोलते हैं भाई अरेस्ट वारंट दिखा, उस अरेस्ट वारंट में लिखा होता है कि भाई आपको बंदी या आपको गिरफ्तार क्यों किया जा रहा है, रीजन, कौन सा चार्ज या कौन सा अपराध आप पे लगाया गया है, कौन सा अपराध आपने तोड़ा है, तो वो कारण बताया जाएगा। तो सबसे पहले कारण बताया जाएगा उस व्यक्ति को जिसे अरेस्ट किया गया है। तो 22 में पहली बात यही कही गई है। अब बढ़ते हैं दूसरी बात की तरफ। तो अब हम आते हैं 22 बी या 22 बी पर कि 22 बी क्या कहता है। बंदी या गिरफ्तार किए हुए व्यक्ति को या अरेस्ट किए हुए पर्सन को 24 घंटे के अंदर विद इन 24 आवर्स निकटतम मजिस्ट्रेट, जो भी उस थाने के पास सबसे बिल्कुल नियर बाय मजिस्ट्रेट बैठते हैं, उनके सामने पेश किया जाएगा। अब मजिस्ट्रेट का मतलब शायद आपको पता नहीं होगा, आप सोचते होंगे नहीं ये जज वगैरह है। मजिस्ट्रेट का जो शाब्दिक या बिल्कुल कहते हैं ना वर्ड टू वर्ड मीनिंग निकल के आता है, वो आता है दंड अधिकारी, जिसे दंड देने का अधिकार है। तो जिसे भी अरेस्ट या गिरफ्तार किया गया है, बंदी बनाया गया है, उसे 24 घंटे के अंदर विद इन 24 आवर्स मजिस्ट्रेट के सामने, इन फ्रंट ऑफ मजिस्ट्रेट लाया जाएगा। 24 घंटे से ज्यादा किसी भी व्यक्ति या पर्सन को बिना मजिस्ट्रेट की आज्ञा, विदाउट परमिशन ऑफ मजिस्ट्रेट, गिरफ्तार या बंदी बनाकर अरेस्ट करके नहीं रखा जा सकता। 24 घंटे के बाद तो तभी रखोगे तब मजिस्ट्रेट की परमिशन या आज्ञा मिल जाएगी, वरना उसे रिहा करना पड़ेगा, उसे फ्री करना पड़ेगा। तो 22 बी ये कहता है। अब चलते हैं सी की तरफ। तो 22 सी या 22 सी क्या कहता है? बंदी या गिरफ्तार या अरेस्ट किए हुए व्यक्ति को, जो भी अरेस्ट हुआ है उसको अपनी पसंद के वकील, जिसको भी वो अपनी विश से, अपनी पसंद से, अपनी विश से चाहता है, अपनी पसंद के वकील या लॉयर जिसे हम बोलते हैं, कानूनी परामर्श, कानूनी परामर्श मतलब लीगल एडवाइस लेने का अधिकार होगा। आप उसको लीगल एडवाइस लेने से रोक नहीं सकते। वो अपनी पसंद का जो भी उसे विश है उससे लॉयर से बात कर सकता है, उस लॉयर से मिलकर वो उससे लीगल एडवाइस, कानूनी परामर्श ले सकता है, ताकि उसको ज़बरदस्ती अपराधी ना साबित कर दिया जाए या गिरफ्तार करके उसे सजा ना दे दी जाए। तो उसके पास एक वकील का लेने का अधिकार होगा। यहाँ तक कि भारत में तो ये भी एक प्रावधान है, क्योंकि भाई गरीब व्यक्ति तो वकील नहीं है, तो सरकार उसे वकील देगी सरकारी। तो अगर वो अपने पैसे नहीं रखता है वकील करने के या लॉयर, लॉयर अपॉइंट करने के उसके पास पैसे नहीं है, अफोर्ड नहीं कर सकता है, उसके पास इतने पैसे नहीं है, तो उसे सरकार वकील मुहैया कराएगी ताकि वो कानूनी परामर्श या लीगल एडवाइस ले सके।
तो यह है 22 सी। लेकिन इस 22 के अंदर भी एक बहुत महत्वपूर्ण बात आती है, अब बढ़ते हैं उसकी तरफ। अब अनुच्छेद 22 या आर्टिकल 22 की ये तीन बातें जो हमने एबीसी पढ़ी थी, ये उस व्यक्ति पर लागू या इंप्लीमेंट नहीं होती जिसे निवारक नजरबंदी या प्रिवेंटिव डिटेंशन के तहत गिरफ्तार या अरेस्ट किया गया है। अब ये प्रिवेंटिव डिटेंशन या निवारक नजरबंदी क्या है, इसको समझो। कभी-कभी किसी व्यक्ति पर यह शक हो जाता है कि उसने अपराध किया नहीं है, लेकिन वो कोई गंभीर अपराध, कोई सीरियस क्राइम कर सकता है। तो ऐसा प्रिवेंट करने के लिए, बचाने के लिए, ताकि वो कोई अपराध या बड़ा क्राइम ना कर पाए, उसको किसके तहत गिरफ्तार किया जाता है? प्रिवेंटिव डिटेंशन या निवारक नजरबंदी के तहत। या ऐसा कोई व्यक्ति जिसको देशद्रोह या राष्ट्रद्रोह की स्थिति या अपराध के लिए पकड़ा गया, ऐसे में क्योंकि वो देशद्रोह और राष्ट्रद्रोह से बड़ा कोई क्राइम या अपराध नहीं है, ऐसे में उसको ये तीन जो 22 की एबीसी थी वो नहीं दे सकते। उसको प्रिवेंटिव डिटेंशन, निवारक नजरबंदी के तहत गिरफ्तार किया जाएगा और उसको ये तीनों जो सुविधाएं थी या फैसिलिटीज थी वो नहीं मिलेंगी जो 22 एबीसी में था। अब प्रिवेंटिव डिटेंशन पता लग गई क्या है, लेकिन प्रिवेंटिव डिटेंशन या निवारक नजरबंदी के तहत गिरफ्तार किया गया तो उस व्यक्ति को क्या मिलेगा ये देख। तो जिस व्यक्ति को प्रिवेंटिव डिटेंशन या निवारक नजरबंदी के तहत गिरफ्तार या अरेस्ट किया गया उस व्यक्ति को क्या-क्या मिलेगा? तीन महीने तक उसे अरेस्ट या गिरफ्तार रखा जा सकता है, लेकिन तीन महीने से ज्यादा जो निवारक नजरबंदी के तहत गिरफ्तार या अरेस्ट किया गया उसे तीन महीने तक बिना मजिस्ट्रेट की परमिशन के गिरफ्तार या अरेस्ट या बंदी बनाकर रखा जा सकता है। लेकिन तीन महीने से ज्यादा बिना सलाह बोर्ड की मंजूरी के उसे गिरफ्तार या बंदी बनाकर नहीं रखा जा सकता। अगर तीन महीने हो गए और सलाहकार बोर्ड ने मंजूरी नहीं दी तो उसे छोड़ना पड़ेगा, फ्री करना पड़ेगा। अब आपके इस दिमाग में सवाल आ सकता है कि ये सलाह बोर्ड या ये सलाहकार बोर्ड क्या होता है? सरकार द्वारा अपॉइंटेड कुछ न्यायाधीश, ये न्यायाधीश कौन होते हैं? उच्च न्यायालय, कम से कम उच्च न्यायालय मतलब मिनिमम हाई कोर्ट उच्च न्यायालय के रिटायर्ड जज और काम कर रहे जज, दोनों को मिला के भी हो सकता है, ज्यादातर रिटायर्ड को लेने की कोशिश करेगी ताकि कोई अपने लालच में, रिटायर्ड जज तो किसी सरकार के लालच में आएगा नहीं, लेकिन जो काम कर रहा है शायद वो किसी लालच में आ जाए। तो रिटायर्ड जजों को नियुक्त करेगी, अपॉइंट करेगी। इसमें कम से कम तीन व्यक्ति या तीन जज तो लेंगे उच्च न्यायालय हाई कोर्ट के जो रिटायर्ड है, और वो उन तीनों को मिला के बनेगा एक सलाहकार बोर्ड। ज्यादा भी हो सकते हैं, ये डिपेंड करता है उस केस पर क्या है। तो एक ऐसा बोर्ड जिसमें उच्च न्यायालय के रिटायर्ड जजों को या न्यायाधीशों को मिलाकर एक बोर्ड बनाया जाएगा और ये बोर्ड मंजूरी देगा तो उसको तीन महीने से ज्यादा आगे गिरफ्तार रखा जा सकता है, और अगर ये छोड़ने को कहेगा तो उस व्यक्ति को छोड़ना पड़ेगा, फ्री करना पड़ेगा। अब पता लग गया होगा सलाह बोर्ड, सलाहकार बोर्ड क्या है। तो सलाहकार बोर्ड की मंजूरी जरूरी है तीन महीने तक, तीन महीने तक उसको रखा जा सकता है और अगर सलाहकार बोर्ड ने छोड़ने को कहा तो छोड़ना पड़ेगा। बाईस पांच ये कहता है चाहे व्यक्ति को चाहे व्यक्ति को प्रिवेंटिव डिटेंशन या निवारक नजरबंदी में गिरफ्तार किया गया, लेकिन फिर भी उसको जितना जल्दी हो सके, अब ये तो इसकी कोई टाइमलाइन डेडलाइन नहीं है, जितना जल्दी हो सके उसको बंदी बनाए जाने का कारण बताना पड़ेगा, उसे आपको कारण या रीजन बताना होगा। सरकार बंदी बनाए हुए व्यक्ति को जल्दी से जल्दी, जितना जल्दी हो सके, सरकार जो गवर्नमेंट है वो पूरी जल्दी जितना हो सके उस व्यक्ति को अधिकार देगी कि वो अपनी पिटीशन या याचिका न्यायालय में लगा लगा सके, क्योंकि उसको तीन महीने तक रखना है तो पहले भी अपनी याचिका पिटीशन को न्यायालय या कोर्ट में रख सकता है। तो जितना जल्दी हो सके सरकार उसको मौका या अवसर या अपॉर्चुनिटी देगी। सरकार जनहित में अनुचित, देखो कुछ ऐसे फैक्ट्स या आंकड़े या तथ्य हो सकते हैं, उसके पास कुछ ऐसी सबूत भी हो सकते हैं जो जनहित या पब्लिक इंटरेस्ट के लिए अच्छे नहीं है, अच्छे नहीं है, तो आप उसको ऐसे तथ्य रखने के लिए, ऐसे आंकड़े, ऐसे फैक्ट्स बताने के लिए मजबूर या फोर्स नहीं कर सकते जो पब्लिक इंटरेस्ट के लिए अच्छे या जनहित के लिए अच्छे नहीं माने जाते, तो उनके लिए फोर्स नहीं किया जा सकता। अब इसमें एक दो बातें और है, वो भी देख लेते हैं क्या है। तो निवारक नजरबंदी के तहत जो व्यक्ति गिरफ्तार या अरेस्ट किया गया है उस व्यक्ति के लिए संसद, संसद मतलब भारत की पार्लियामेंट, बिना सलाहकार बोर्ड, मैंने अभी पिछले थोड़ी देर पहले बताया था कि सलाहकार बोर्ड कौन होता है, अगर वो सलाहकार बोर्ड मंजूरी भी ना दे कि उसे आगे गिरफ्तार रखा जाए कि ना रखा जाए, और वो कहता है नहीं रखा जाए, लेकिन संसद को लगता है नहीं उसे गिरफ्तार रखा जाना, तो संसद बिना सलाहकार बोर्ड की मंजूरी के भी कानून बनाकर, याद रखो कानून बनाने का अधिकार संसद को है या व्यवस्थापिका, वही संसद हमारी, तो संसद कानून बनाकर तीन महीने से ज्यादा भी उस व्यक्ति को जो बंदी बनाया गया उस व्यक्ति को गिरफ्तारी में रख सकती है, लेकिन उसके लिए संसद को अलग से कानून बनाना या लॉ मेक करना पड़ेगा। याद रखना, लॉ बनाना संसद को पड़ेगा, तो सलाहकार बोर्ड की बिना मंजूरी के भी तीन महीने के बाद भी उस व्यक्ति को गिरफ्तारी या बंदी बनाकर रखा जा सकता है। अब हम पढ़ते हैं निवारक नजरबंदी या प्रिवेंटिव डिटेंशन के तहत कौन-कौन से कानून या लॉ बने। तो निवारक नजरबंदी मतलब कि प्रिवेंटिव डिटेंशन के तहत आज तक भारत में कौन-कौन से मेजर या बड़े-बड़े कानून बने हैं। बहुत सारे कानून बने हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन के अंदर। टाडा, टाडा उस वक्त तक का जब तक ये बना था सबसे, यूं कह लो सबसे खतरनाक या सबसे डेंजरस प्रिवेंटिव डिटेंशन या निवारक नजरबंदी का कानून या लॉ था। इसकी फुल फॉर्म आती है terrorist and disruptive activities act, आतंकवादी एवं विध्वंसकारी गतिविधियां निरोधक कानून। यह कानून बेसिकली जब पंजाब में बहुत ज्यादा आतंकवाद या आतंकवादी गतिविधियां बढ़ गई थी उनको रोकने के लिए बनाया गया था। 1985 में यह बना था और 23 मई उन्नीस तक ये चला। इस तारीख को 23 मई उन्नीस या 23 मई 1995 को इस कानून को समाप्त या फिनिश कर दिया गया, टाडा को समाप्त कर दिया गया। बेसिकली ये पंजाब में आतंकवाद को समाप्त करने के लिए ही बनाया गया था। तो ये सबसे खतरनाक उस वक्त तक का था। अब बढ़ते हैं और कानून की तरफ। तो निवारक नजरबंदी के तहत बने कानूनों में सबसे पहला आ जाता है हमारे पास मीसा। 1971 में यह कानून बनता है, आंतरिक सुरक्षा व्यवस्था अधिनियम, maintenance of internal security act, या यूं कह लो कि ये आंतरिक सुरक्षा के लिए बनाया गया था। 1971 में बना, लेकिन चौवालीसवां संशोधन जो 1978 में हुआ, 1978 में, वो जो संशोधन हुआ था उसके तहत ये बिल्कुल उसके अगेंस्ट था, मीसा कानून बिल्कुल उसके अगेंस्ट था, इसीलिए चौवालीसवें संशोधन से अपने आप समाप्त या फिनिश हो गया। 1978-9 में ये मीसा समाप्त हो गया। याद रखना, कई बार बोल देते हैं चौवालीसवां संशोधन फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट को कि ये 79 में हुआ, हुआ 78 में ही था। इसके लागू होने में क्योंकि थोड़ा बड़ा था तो थोड़ा प्रोसीजर प्रक्रिया यूं कह लो कई चीज़ों को लागू होने में थोड़ा वक्त लग गया, तो कई कई जगह 79 लिखते हैं, वो लागू होने का वक्त था, हुआ 78 में ही था, तो इसलिए इसके अंदर कंफ्यूजन मत करना, इसलिए 78 79 लिखकर आप आसानी से इस चीज़ को बता सकते हैं। अब हम बढ़ते हैं अगले कानून की तरफ। तो निवारक नजरबंदी के तहत बने कानूनों में अगला आता है पोटो। पोटो शुरुआत में एक अध्यादेश या ऑर्डिनेंस था, जिसे बाद में पूरा जो प्रोसीजर से पास करके पारित करके कानून बना दिया गया, अधिनियम बना दिया गया। तो पोटो शुरुआत में एक ऑर्डिनेंस था जिसे बाद में पास करके या संसद द्वारा पारित करके कानून या अधिनियम या एक्ट बना दिया गया। तो क्या था? प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म ऑर्डिनेंस, अध्यादेश, पहले अध्यादेश आया। अब यह अध्यादेश क्या होता है ये हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। तो इसके तहत ये 2001 में, 2001 में ये ऑर्डिनेंस अध्यादेश लाया जाता है। 23 आतंकवादी समूहों को इसमें प्रतिबंध या बैन कर दिया जाता है। यहां तक कि अगर कोई आतंकी सूचना, ऐसी कोई सूचना इंफॉर्मेशन जो आतंकवादियों से संबंधित रिलेटेड है या आतंकी घटना टेररिस्ट एक्टिविटी से संबंधित रिलेटेड अगर कोई उसे छुपाता है तो उसको भी गिरफ्तार करने का प्रोविजन या प्रावधान इस पोटो में था। 28 मार्च 2002 को संसद ने इस ऑर्डिनेंस, अब तक ये ऑर्डिनेंस था, इसके लिए प्रस्ताव एक्ट पास कर दिया और इसे एक्ट बना दिया, अधिनियम बनाकर कानून बना दिया।
अब ये ऑर्डिनेंस ना होकर एक अधिनियम कानून बन गया और पोटो, पोटो का नाम बदलकर पोटा कर दिया गया, तो वही हो गया प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म एक्ट। अब ऑर्डिनेंस की जगह एक्ट बन गया, पर 21 सितंबर 2004 को इसे समाप्त कर दिया जाता है या समाप्त कर दिया गया। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट आता है यूएपीए। यूएपीए अभी हालांकि इसके बारे में 1967 में भी इसके ऊपर एक कानून बना था जिसे यूएपीए से संबंधित बोला जाता था, लेकिन इसको बहुत कड़े कानूनों, बहुत कड़े नियमों और कानूनों के तहत दोबारा से इसके लिए बिल या विधेयक पास हुआ है। Unlawful activities of prevention act, unlawful activities of prevention act, आतंकवादी निरोधी कानून। मैं पहले बता रहा हूं कि 1967 में, 1967 में संसद ने इससे संबंधित कानून पहले बनाया था, लेकिन इसके लिए अभी, क्योंकि अभी जो हमारी सरकार चल रही है करंट में, इन्होंने जीरो टॉलरेंस ऑन टेररिज्म, आतंकवाद पर शून्य सहन शक्ति को अपनाया हुआ है और इन्होंने एक एक लॉ पास किया है यूएपीए। ये 2019 में पास हो जाता है संसद से भारत की, और ये बड़े कड़े कानूनों के तहत इस यूएपीए को लाया गया है। यूएपीए के तहत अगर कोई व्यक्ति गिरफ्तार हो जाता है तो यहां तक है कि उस व्यक्ति को खुद ये साबित करना पड़ेगा कि वो बेकसूर है। अब तक तो पुलिस या कानून साबित करता था कि वो कसूरवार है, लेकिन अब खुद व्यक्ति को खुद साबित करना पड़ेगा कि वो बेकसूर है या बेगुनाह है। तो ये बहुत सख्त कानून अभी आया, इसके बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी अभी इसीलिए नेट पर मिल रही है हालांकि, लेकिन जो क्योंकि जो लिखित बुकों में आई है हम उस पर ज़्यादा यकीन करते हैं, नेट पे तो कोई वैसे भी कभी कभी आते हैं। तो ये प्रूवन है ये वाला एक्ट, हम इस पर इतना ही अभी डिस्कस करेंगे और ज़्यादा डिटेल में आगे ज़रूरत पड़ेगी तो इस पर बात करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको मौलिक अधिकारों में स्वतंत्रता का अधिकार और समानता का अधिकार बिल्कुल अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। तो आप इसको बहुत अच्छे से याद रखना। मिलता हूं मैं जल्दी अगली वीडियो में। मैं हूं विक्रांत, आप देख रहे हैं POLITICAL SCIENCE 90 plus marks।